हाय फ्रेंड्स, Darshna's Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बिल्कुल domino's जैसा pizza घर पर बनाकर रेडी करेंगे। उसके लिए मैं ले रही हूँ एक मिक्सिंग बाउल जिसमें वन फोर्थ कप कर्ड ले रही हूँ, एक tablespoon sugar, half tablespoon baking powder, one fourth tablespoon baking soda, one tablespoon salt, two tablespoon oil. सबको अच्छी तरह से मैं मिला लूँगी। यहाँ पे मेरा जो मेज़रमेंट है उस हिसाब से यहाँ पे दो pizza बनकर रेडी होगा। सबको अच्छी तरह से मिलाने के बाद उसमें डालूँगी मैं दो कप मैदा। ये जो मेरा आटा और कर्ड का मिश्रण है उसको मैं अच्छी तरह से मिला दूँगी। सबको मिक्स करने के बाद उसको मैं हाथ से थोड़ा मसल दूँगी और उसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करती जाऊँगी और एक अच्छा सा डो बनकर रेडी करूँगी। डो हमें सॉफ्ट ही बनाना है। आपके पास अगर ज़्यादा टाइम नहीं हो तो आप पानी की जगह पूरा कर्ड ही इस्तेमाल कीजिए और इंस्टेंट उसमें से pizza बना सकते हो। इस डो को रेस्ट करने के लिए थर्टी मिनट्स काफ़ी है, पर यहाँ पे मेरा pizza प्लानिंग पहले से ही है तो मेरे पास कुछ ज़्यादा ही टाइम है, तो मैं उसको पाँच घंटे के लिए सेट करने के लिए रखूँगी। इस डो को इसी तरह मसल के सॉफ्ट बना लीजिए। डो हमारा बिल्कुल तैयार है। यहाँ पे मैं हाफ टेबल स्पून ऑयल लूँगी और पूरे जो डो है उस पे लगा दूँगी। अच्छी तरह से उसको लगाने के बाद मैं उसे फिर से हाथ में लूँगी और अच्छी तरह से मसल दूँगी। और इस तरह से डो का जो लुआ है वो नीचे की साइड उस तरह से हम बना लेंगे ताकि उसमें से जो एयर है वो निकल जाए और डो बहुत ही स्मूथ बनकर रेडी हो जाए। फिर से मैं ले रही हूँ यहाँ पे हाफ टेबल स्पून ऑयल, जिसको मैं डो पर ग्रीस कर दूँगी और मिक्सिंग बाउल में नीचे की तरफ भी ग्रीस कर लूँगी ताकि जब हमारा डो फूल कर रेडी हो तो उसमें चिपके ना। अब बाउल को कवर करके उसको मैं पाँच घंटे रेस्ट करने के लिए रखूँगी। पाँच घंटे के बाद देख सकते हो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला है, उसमें जाली भी दिखाई दे रही है। डो हमारा बिल्कुल अच्छी तरह से रेडी है। डो को मैं फिर से अच्छी तरह से मसलती जाऊंगी, उंगलियों से इस तरह से मसलते जाइए। बाद में उसको पटक पटक के भी स्मूथ डो बना लीजिए। डो रेडी है। अब उसको मैं दो हिस्से में अलग कर दूंगी।
और हमारा जो एक हिस्सा है उसमें से भी मैं चौथे भाग का थोड़ा निकालूंगी, जिससे हमें एक रोटी बनानी है। अब जो डो का छोटा हिस्सा है उसकी मैं रोटी बेल लूँगी। रोटी को एकदम से पतली बनाकर रेडी करनी है। यहाँ पे जो हम pizza ट्रे यूज़ करेंगे उसके हिसाब से ही हमें उतनी ही रोटी बड़ी या छोटी बनानी होगी। सभी साइड में इसी तरह से बेलती जाऊंगी ताकि उसकी सभी साइडें एक जैसी ही पतली हो जाए। यहाँ पे मैं अपनी pizza ट्रे लूँगी। pizza ट्रे के अनुसार मेरी रोटी अभी छोटी है, मैं उससे और भी बड़ा कर लूँगी। यहाँ पे हमारी रोटी बनकर रेडी है। हॉट पैन पे मैं ये रोटी सेकने के लिए रखूँगी। थोड़े से ही बबल्स होने के बाद रोटी को पलट देना है। यहाँ पे सिर्फ हल्का सा ही ब्राउन कलर देना रहेगा। दूसरी तरफ भी ठीक वैसे ही सेकनी है। रोटी बनकर तैयार है। अब मैं प्लेटफॉर्म पर कॉर्न मील डाल के हमारा जो बाकी का डो था वो लेकर pizza बेल दूंगी। कॉर्न मील की जगह आप मैदा भी यूज़ कर सकते हो या सूजी भी यूज़ कर सकते हो। कॉर्न मील लेने से pizza बनने के बाद जो उसका नीचे का बेस रहेगा वो बिल्कुल domino's जैसे ही लगेगा।
pizza base हमारा बेल कर रेडी हो चुका है। अब उसको pizza ट्रे में डालेंगे।
pizza ट्रे में रखने के बाद मैं एक बाउल में एक टेबलस्पून मेयोनीज़ लूँगी, एक टेबलस्पून से ज़्यादा cheese स्प्रेड लूँगी और उसको मिला दूँगी। ये जो स्प्रेड है वो हमारा pizza base पे लगाएंगे। आपको जिस क्वांटिटी में अच्छा लगे उतना ही आप ले सकते हो। जितना स्प्रेड ज़्यादा यूज़ करोगे उससे अच्छी तरह से cheeseburst pizza तैयार होगा। इसके ऊपर पहले से बनाई हुई रोटी रखेंगे और इस तरह से किनारों को पैक कर लेंगे ताकि जब cheeseburst हो तो वो चीज़ बाहर न निकले। सभी साइडें अच्छी तरह से पैक करने के बाद मैं उस पर लगाऊंगी pizza टॉपिंग, जो इजीली मार्केट में मिल जाता है। आप जितना यूज़ करना चाहते हो उतना यूज़ कर सकते हो अपने हिसाब से। मैंने यहाँ पे दो टेबलस्पून जितना यूज़ किया हुआ है। उसके ऊपर मैं ले रही हूँ blend cheddar and mozzarella cheese, जो आपको जितना पसंद है वो डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे बहुत सारा यूज़ किया है। यहाँ पे हम करेंगे टॉपिंग। टॉपिंग में मैं ले रही हूँ कैप्सिकम, कैप्सिकम आप कम या ज़्यादा भी डाल सकते हो। मैं ले रही हूँ black olives, green olives. Topping आप अपनी पसंद से कर सकते हो। यहाँ पे मैंने green olives, black olives, capsicum, onion और कॉर्न डाल के टॉपिंग किया हुआ है। आप इसमें चाहे तो मशरूम, पनीर, सूखी लाल मिर्च सब कुछ डाल करके भी टॉपिंग बना सकते हो और अगर आपको कुछ पसंद नहीं है तो वो स्किप भी कर सकते हो। उसको और भी चीज़ी बनाने के लिए मैं ऊपर से भी चीज़ ऐड कर रही हूँ, चेदार चीज़, मोज़रेला चीज़। ऊपर से मैं डालूँगी pizza सीजनिंग। Pizza रेडी है, अब उसको हम ओवन में रखेंगे। ओवन को मैंने पहले से ही 10 मिनट के लिए प्रीहीटेड कर लिया था। ओवन में रखने के बाद उसको 200 डिग्री पर 25 मिनट के लिए बेक करने के लिए रखेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Time to serving, eat, bye bye.